क्या ऋतिक रोशन की एक्स wife सुजैन रोशन का चल रहा है अफेयर? क्या सुजैन रोशन किसी को डेट कर रही है? क्या सुजैन रोशन ने अपने latest अपडेट से लोगों को ये हिंट दिया है कि अब तक उनका जो ये सफ़र रहा है इस शख्स के साथ, ये अच्छा रहा है? वेल, ऐसी ही कुछ रिपोर्ट्स सामने आ रही है। ये चर्चाएं तब से शुरू हुई जब सुजैन रोशन की पार्टीज एक खास शख्स के साथ होने लगी। ये खास शख्स और कोई नहीं बल्कि अरसलान गौनी है, अली गौनी का भाई। सुजैन और अरसलान की कई सारी पार्टीज एक साथ हुई और इन पार्टीज से कई पिक्चर्स सामने आई। मीडिया में ये भी खबरें आई कि सुजैन और अरसलान दोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं और दोनों एक दूसरे को जानने की कोशिश कर रहे हैं, धीरे-धीरे क्लोज आ रहे हैं। ऐसे में अब रिसेंटली सुजैन रोशन की कुछ और पिक्चर्स सामने आई हैं जिसमें सुजैन और अरसलान के कॉमन फ्रेंड्स तो हैं ही, लेकिन एक फोटो इसमें से ऐसी भी सुजैन ने डाली है जहां पर वो एक सोफे पर अरसलान के साथ बैठी है और उन्होंने ये फोटो पोस्ट करते हुए लिखा, सोफा सो गुड। हालांकि सुजैन ने जो सोफा शब्द यूज किया वो सोफे यानी कि काउच के लिए किया, लेकिन कहीं ना कहीं इसका मतलब ये निकलता है कि अभी तक का जो सफ़र है वो अच्छा है। आपको बता दें कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिपोर्ट्स हैं कि दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। पहले जब रिपोर्ट्स आई थी तब कहा गया कि एक दूसरे को पसंद कर रहे हैं। छः महीने हो गए हैं, दोनों की दोस्ती बहुत गहरी हुई है इस बीच में, लेकिन इस मामले में ना सुजैन ना ही अरसलान दोनों की तरफ से कोई भी कमेंट नहीं आया है। वहीं बात करें अगर ऋतिक रोशन की तो सुजैन की पोस्ट पर अक्सर ऋतिक रोशन के कमेंट्स नजर आते हैं। और जहां तक बात है इन दोनों के बच्चों की, तो दोनों को पेरेंटिंग में बिलीव करते हैं। जब लॉकडाउन लगा था तब सुजैन बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए ऋतिक के घर पर गई थी और वहीं पर पूरी फैमिली ने एक साथ टाइम गुजारा।